ऐसा है कि चाचा चाचा भतीजा की जोड़ी आज पूरी तरह बिहार में बदनाम हो चुकी है। ये पोस्टर लगाना हास्यपद है। कौन है चारा घोटाले का आरोपी है, जिस पर आरोप तय हो चुके हैं, जो दोषी है उसकी गोद में बैठकर ये सरकार चल रही है। जिनके समय में न, एक अपहरण, गुंडागर्दी, रंगदारी एक इंडस्ट्री के रूप में था और जिन्होंने आज झूठ की, अहंकार की, परिवारवाद की, वंशवाद की और भ्रष्टाचार की सरकार वहां खड़ी की है, जिससे बिहार की जनता दुखी है, उससे ध्यान हटाने के लिए ये चाचा भतीजा की जोड़ी घटिया, हास्यपद, निम्न दर्जे की राजनीति कर रही है। ऐसा है कि चाचा चाचा भतीजा की जोड़ी आज पूरी तरह बिहार में बदनाम हो चुकी है। ये पोस्टर लगाना हास्यपद है। कौन है चारा घोटाले का आरोपी है, जिस पर आरोप तय हो चुके हैं, जो दोषी है उसकी गोद में बैठकर ये सरकार चल रही है। जिनके समय में न, एक अपहरण, गुंडागर्दी, रंगदारी एक इंडस्ट्री के रूप में था और जिन्होंने आज झूठ की, अहंकार की, परिवारवाद की, वंशवाद की और भ्रष्टाचार की सरकार वहां खड़ी की है, जिससे बिहार की जनता दुखी है, उससे ध्यान हटाने के लिए ये चाचा भतीजा की जोड़ी घटिया, हास्यपद, निम्न दर्जे की राजनीति कर रही है। ऐसा है कि चाचा चाचा भतीजा की जोड़ी आज पूरी तरह बिहार में बदनाम हो चुकी है। ये पोस्टर लगाना हास्यपद है। कौन है चारा घोटाले का आरोपी है, जिस पर आरोप तय हो चुके हैं, जो दोषी है उसकी गोद में बैठकर ये सरकार चल रही है। जिनके समय में न, एक अपहरण, गुंडागर्दी, रंगदारी एक इंडस्ट्री के रूप में था और जिन्होंने आज झूठ की, अहंकार की, परिवारवाद की, वंशवाद की और भ्रष्टाचार की सरकार वहां खड़ी की है, जिससे बिहार की जनता दुखी है, उससे ध्यान हटाने के लिए ये चाचा भतीजा की जोड़ी घटिया, हास्यपद, निम्न दर्जे की राजनीति कर रही है। ऐसा है कि चाचा चाचा भतीजा की जोड़ी आज पूरी तरह बिहार में बदनाम हो चुकी है। ये पोस्टर लगाना हास्यपद है। कौन है चारा घोटाले का आरोपी, जिस पर आरोप तय हो चुके हैं, जो दोषी है उसकी गोद में बैठकर ये सरकार चल रही है। जिनके समय में न, एक अपहरण, गुंडागर्दी, रंगदारी एक इंडस्ट्री के रूप में था और जिन्होंने आज झूठ की, अहंकार की, परिवारवाद की, वंशवाद की और भ्रष्टाचार की सरकार वहां खड़ी की है, जिससे बिहार की जनता दुखी है, उससे ध्यान हटाने के लिए ये चाचा भतीजा की जोड़ी घटिया, हास्यपद, निम्न दर्जे की राजनीति कर रही है।